Best coding laptop and this segment is only for the creative and the extra brilliant people, जैसे Android Studio वाले, डीप लर्निंग, Machine Learning या वो जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को लेकर कबड्डी खेलता हो। तो पहले तो आप जान लो एक अच्छी लैपटॉप नहीं, एक अच्छी coding laptop किसे कहते हैं। नंबर वन, आपको एक मस्त डिस्प्ले लेना चाहिए, क्योंकि आपको दिन भर लकड़बग्घे का तरह स्क्रीन को ताड़ना पड़ेगा। वहां अगर कंफर्ट ना मिले तो आपका सदर तो पक्का है। And second important thing is the processor. सारा कोडिंग डिपेंड करता है प्रोसेसर की स्पीड के ऊपर में, तो गेट ए गुड प्रोसेसर। और एट जीबी का रैम हो तो मस्त है, और जीपीयू होना चाहिए कि नहीं हम लोग आगे बात करेंगे विथ एग्जाम्पल। और मैं आपको बता दूं, मैंने भी H T M L, C S S, JavaScript and C plus plus सीखा है।
अरे कहना क्या चाहते हो?
मतलब मैं भी। तो सबसे पहले लैपटॉप फॉर द बिगिनर, इस पे दो कैटेगरी आता है, जिसका बजट एकदम टाइट है, मतलब जबरदस्त टाइट, और दूसरा है थोड़ा टाइट। तो पहले जबरदस्त टाइट, जिसे लैपटॉप चाहिए अंडर ट्वेंटी के। आपको ट्वेंटी के में कई सारा लैपटॉप मिल जाएगा, पर मेरा सजेशन ये है कि प्लीज उसे मत खरीदिए। अगर आप उनमें से हो जो सोचते हैं मुझे एक तगड़ा लैपटॉप चाहिए तभी मैं कोडिंग कर पाऊंगा, तो आप गलत हो। कोडिंग के लिए आपको हाई फाई मशीन का कोई जरूरत नहीं है, पर ज्यादा जरूरी है कि आपको कोडिंग सीखने में कितना इंटरेस्ट है। तो क्या पैसा नहीं है तो कोडिंग स्टार्ट ना करे? डेफिनेटली कर सकते हो, वो भी आज ही बिना लैपटॉप खरीदे। यूज योर मोबाइल, इसमें से आप कोडिंग कर सकते हो, जो ट्वेंटी के लैपटॉप से ज्यादा पावरफुल है। स्क्रीन छोटा है, टाइपिंग में प्रॉब्लम होगा, okay, get a keyboard and mouse, connect करो और काम चला लो। तो अभी ट्वेंटी के आपके पास है, थोड़ा पैसा और जमा करो and come to the segment of thirty K. तो मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं? इसके लिए ये है Asus X five zero seven M, around twenty three K का पड़ा मुझे ये। और इससे काम निकालने से बेहतर है कोई मुर्दा को पकड़ते हैं, उसको बोलते हैं, वो जल्दी काम कर देगा। इससे नया नया तो ये काम कर देगा, लेकिन कुछ दिन बाद ये अपना रंग दिखाना शुरू कर देगा। सो अवॉइड चीप लैपटॉप। अगर आपके बजट अराउंड थर्टी के है then definitely choose Acer Extensa fifteen. ये लैपटॉप आता है Intel core i three eleven fifteen G four processor के साथ में, जिसमें चार जीबी का रैम और टू फिफ्टी सिक्स जीबी का एस एस डी दिया गया है। साथ में अच्छा खासा display fifteen point six inch full H D display और बोनस है न्यूमेरिक कीबोर्ड। अभी आप सोच रहे होंगे क्या लैपटॉप बता दिया, रैम तो इसमें चार जीबी का ही है। हाँ भाई, रैम तो चार जीबी का है, उसे हम अपग्रेड भी कर सकते हैं, लेकिन प्रोसेसर देखो भाई, थर्टी के के अंदर में मोस्ट पावरफुल प्रोसेसर। आप बिगिनर हो, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख रहे हो या तो वेब डेवलपमेंट कर रहे हो, सारा काम मक्खन चलेगा। जब आपका प्रोजेक्ट का लोड बढ़ते जाएगा आप अपना रैम को अपग्रेड कर सकते हो, काम हो जाएगा आपका। पर ध्यान देना, इस थर्टी के का सेगमेंट पे आपको कुछ लैपटॉप मिल जाएगा जो इंटेल आई थ्री प्रोवाइड कर रहा है, पर वो टेन जनरेशन का है और most of the laptop Intel Celeron provide करेगा या तो Ryzen three thirty two hundred U provide करेगा। और ये सारे processor i three eleven fifteen G four से काफी कमजोर है। तो प्रोसेसर को तो आप अपग्रेड कर नहीं पाओगे, तो better take a best processor और बाकी को आप अपग्रेड कर सकते हो बाद में। So Acer Extensa fifteen is the best choice in thirty K.
वो जो कोडिंग में इंटरमीडिएट लेवल तक पहुँच चुका है या तो पहुँचने वाला है, या आप artificial intelligence like deep learning और Machine Learning, विजुअल स्टूडियो या Android Studio पे काम करना चाहते हो और साथ में आपको लैगिंग वगैरह नहीं चाहिए, तो आपके काम 40K में हो जाएगा, बस 40K।
नहीं, मैं नहीं मानता।
So please welcome Redmi Book Pro। ये आता है Intel Core i5 11300H processor के साथ में, जिसमें चार कोर और आठ थ्रेड्स दिया गया है, आठ जीबी का DDR4 RAM, 3200 megahertz का स्पीड के साथ में and 512 GB NVMe M dot two S S D। और इसे कहते हैं सर्वगुण संपन्न coding laptop. और आप जब 40K के अंदर में रिसर्च कर रहे होंगे, आपको डेफिनेटली MSI Modern 14 नजर आया होगा, जो Ryzen 5 5500U processor के साथ में आता है। और अगर हम कंपेयर करें Intel i5 11300H and Ryzen 5 5500U, तो Intel सिंगल कोर में 19% ज्यादा परफॉर्मेंस देता है, जबकि Ryzen 5 32% ज्यादा परफॉर्म करता है मल्टी कोर में, अकॉर्डिंग टू Cinebench R23। लेकिन तब भी हमने MSI Modern 14 को इग्नोर किया, क्योंकि कोडिंग मोस्टली डिपेंड करता है सिंगल कोर परफॉर्मेंस में, और Redmi Book Pro में Intel लगा हुआ है जिसका सिंगल कोर परफॉर्मेंस बेटर है। और सिर्फ यही नहीं, MSI Modern 14 का स्क्रीन साइज भी छोटा है, जस्ट 14 इंच, और स्टोरेज भी कम है, दैट इज 256 GB SSD। तो सेम दाम में जब बेटर मिल रहा है तो क्यों MSI Modern 14 के साथ जाए हम, बताइए। And the next segment is laptop for advance और प्रोफेशनल्स। और इस सेगमेंट में एक क्वेश्चन बहुत ही कॉमन है, क्या जीपीयू का जरूरत है कोडिंग के लिए? आंसर इज डेफिनेटली यस। तो उसका क्या जो बजट लैपटॉप यूज करता है, और कोडिंग कई टाइप के होते हैं और हर टाइप के लिए जीपीयू का कोई जरूरत नहीं है। आप AI डेटा साइंस पे काम कर रहे हो, आपका प्रोसेसिंग का रफ्तार बढ़ा के आपको हेल्प कर देगा। आप गेम डेवलपमेंट पे काम कर रहे हो, आपको आउटपुट दिखाने के लिए जीपीयू बड़ा हेल्प कर देगा। और ये सारे काम बजट लैपटॉप में भी हो जाएगा, लेकिन थोड़ा टाइम कंज्यूम ज्यादा करेगा। और जो मोस्टली Machine Learning पे है वो क्लाउड कंप्यूटिंग का यूज करता है, जिसके लिए आपको भारी भरकम लैपटॉप होने का कोई जरूरत नहीं है, एक बजट लैपटॉप ही काफी है। तो अब ये क्लाउड कंप्यूटिंग क्या है? क्लाउड कंप्यूटिंग मतलब एक सर्वर है जो बड़ा पावरफुल है, बस आपको अपना डेटा को वहां भेजना है, वहां प्रोसेस होगा और आउटपुट आपके सिस्टम में आ जाएगा। दैट्स इट। मतलब आपका मॉडल को ट्रेन करने के लिए जितना प्रोसेसिंग पावर चाहिए वो सारा काम क्लाउड कंप्यूटिंग देख लेगा। आपको बस इंटरनेट कनेक्टिविटी चाहिए ताकि आप वहां से डेटा को एक्सेस कर सको, बस सिंपल। और Machine Learning के लिए कई सारे क्लाउड सर्विस अवेलेबल है, जैसे कि अमेजॉन का web service, Google cloud platform, कुछ भी यूज कर सकते हो आप। तो अगर आपको क्लाउड कंप्यूटिंग यूज करना है प्लस आप चाहते हो कि आप अपना मॉडल को अपने ही सिस्टम में ट्रेन कर लो, तो आप definitely ASUS TUF Gaming laptop के साथ जा सकते हो, जो अंडर बजट best laptop है। ये आता है Ryzen 7 4800H processor के साथ में, जो भाई ज़बरदस्त परफॉर्मेंस प्रोवाइड करता है। साथ में 15.6 इंच का फुल एच डिस्प्ले 144 मेगाहर्ट्ज का refresh rate 4 GB RTX 3050 plus 8 GB RAM and 512 GB SSD मतलब इसका परफॉर्मेंस आपका दिल खुश कर देगा। तो अगर आपका बैंक बैलेंस से पंगा उतना है नहीं और थोड़ा ज़्यादा खर्च कर सकते हो then definitely MacBook Air M1 chip के साथ में आपको जाना चाहिए। प्रोग्रामर का फेवरेट मशीन होता है मैकबुक M1 चिप वाला। हमने बेस्ट चार लैपटॉप बताया 30 के 40 के 70 के और मैकबुक। और अगर आप बिगिनर हो, आपको ये सारे चीज पल्ले ही नहीं पड़ता है, नीचे लिंक दिया गया है, क्लिक करिए, हमसे बात करिए और अपने सारे डाउट को सॉल्व करिए। लेकिन अगर आपके बजट 50 के है then definitely watch this video. इसमें आपको सुपर लैपटॉप मिल जाएगा जो कोडिंग में भी काम आ जाएगा और बाकी सब में भी काम आ जाएगा। Go and watch this video.